नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज वीडियो बना रहे हैं जगू बाई की गायों की और वीडियो आज काफी इंट्रेस्टेड होगी क्योंकि आज जो सामने स्क्रीन पर आप गाये देख रहे हैं अडर काफी बढ़ा है गाय है और बाई के पास बिकरी के लिए उपलब्द है कोंटेक नमबर जगू बाई का सक्रीन पर डाल दिया है आप इन से संपरक कर सकते हैं रेड तो वैसे जगू बाई की जो गायों का है जेनवन रहता है और अभी च्यार गाय मोक्के पर बाई के पास बिकरी के लिए वीडियो अच्छी लगें लाइक करतें चैनल को आप सब्सक्राइब जुरूर करतें जगुबाई के हाल है तो जगुबाई आज तो काफी बड़े बड़े अडर की गाई ले आ रहे हैं तो ब्रीड के फोकस कर रहे हैं तो जगुबाई आज आपने पास आपने पास चार गाई आभी एनिटाइम जी अवैलिबल है और शे गाएं सेल होके कोई गुजराद में चलेगी कोई महाराष्ट्रा में परदेश में तो जगुबाई अपनी जितनी वी वीडियो आईए ना सबसे मेरे ख्याल में सबसे मेरे हिसाब से दूद्ध बढ़िया निकालेगी दूद्ध मानके चलो टैंकर है एक ही बहुत है एक ही बहुत है जिस बाई का ऐसा है की बजट तो है पर गाए एक ही लेड़ी है उसके लिए तुझी तौफा है तो जगुबाई फोन नम्बर अपना फोन नमर जी ट्रिपल सिरंब अपने फारं से कितिनी दूरी पर हैंlooking और अने हैं अनगी जिए यए बटए राएल बेया सब्स ये रैल मोँ उधर से जो घ्यार अवाई के अंदर से जाती है ओघर आलिक के अंदर से रहतीरी है और कोई अगर नहीं आसकता तो वहां से रिसीव कर लोगे और कर ल तो पहले कोण सी गाई की डिटेल बताओ इसी की बतानी पड़ेगी तो दोस्तो क्वाल्टी आप चेक कर लें मेरे ख्याल में किसी भी तरह का कोई नेक्टी पॉइंट गाई में नहीं है फेस क्वाल्टी आप देखें आप ना को श Raphael के इस पहले नंबर पर गाया चला कि दिखाईी ब्यारे रहां पट हुई है तो अटर तो तो सर रखेगी एचार की भूध बढ़ा हो रहे रहे हैं तो पहले सी बहुत बढ़ागे ब्रीड कीश़िक दिमांड ड़ा ऊहते εκी दिमांड दैने जिस भाई को दूद चाहिए तो सारी सुवधी देखते हैं अच्छा जगु बाई ब्रीड में यह फुल ब्रीड में है जो बहुंद दीसरे ब्यांत में जो यह भी बडिया बात बता दिया तो जगु बाई क्या नुमान है साब साब बताना तूद कितना निकाल देगी जिस स बता दो डोस्तों क्वाल्टी में कोई कमी नहीं है साब सुथ्रा अटर है हाइट लेंथ बडिया है बाकि आप बाई से संपर कर सकते हैं और दूसरे नमबर पर ये गाय है वैसे तो बाई का जो रेट है 60-65 अजार के लगबगी रहता है किसी ने कम बजट कि अगर गाय खरीदनी हो तो जगुबाई से संपर कर सकते हैं और अगर कोई मेंगी भी गाय खरीदनी हो तो भी मिल जाएंगे लेकिन जाता तर भाई के पास है ना 60-65-70 इसके लगबगी गाय आपको मिलेंगी इस गाय की डिटेल पता करेंगे अट रहा पे एक बार चेक कर लें हाँ जगुबाई यह दूसरे नमबर वाली यह सर साथ अट दिन लेकर जाएगी चारों की चारों की चारों ब्याने वाली है सभी की डिलिवरी होने वाली है अच्छा दूद का क्या नुमान है बड़ा इसका जी 16 लिटर से उपर निकालेगी और 25 लिटर के अंदर निकाले काम को पूरी करनी कस्टमर की डिमाड करनी पड़ती है तो दोस्तो रेट बाई ने बता दिया है और आप अनुमान बाकी खुद लगा सकते हैं कि दोस्तों तीसरे नमबर पर यह गाया है इसकी डिटेल बाई से पता करेंगे कि दोस्तों गाय साफ सुत्री है आडर काफी साफ सुत्रा बनाएगी गाय और बिल्कुल स्वस्त गाय है जाइन करें है अलाएगर यह कैसे यह क्रोस में है कैसे जेच रहाप यह क्रोस में है कि दोस्तों जेचे रहाएं तुम निकाल देगी कितने कितने कितना टाइम सर 15 दिन अच्छा डिमांड क्या करें इसका मांग रहे हैं जी 65,000 यह मौक्य पे बाईयों का मान समान भी होगा वो तो जरूर करना पड़ेगा तो दोस्तों तीसरे नमबर वाड़ी यह गाए है इसकी डिटेल बाई ने बता दी है रेट बता दिया है दूद भी बता दिया है रेट जैन्वन है बाकी किसी भी भाई ने अगर 60 65 के लगबग रेट में अगर इस रेंज में गाए खरीदनी हो तो आप जगू भाई से संपर कर सकते हैं बेवजा फोन ना करें आप गाए खरीदनी और बेचनी हो तभी आप संपर करें तो जगू बाई चोथे नंबर वाली चोठी बहुत चोथे नंबर पर यह गाए है और इस काँगा और पता करें गाए है या भाई से इंफ़ोर्मेशन लेंगे इसे मेडियम जुरूर है लेकिन गाय ने दूद अच्छा निकालना है हाँ जगू भाई हाँ जी सर यह चुथे नमबर बढ़ी जो गाय है हाँ जी सर यह यह भी प्रेगनेटी है प्रेगनेटी है कितना टेमपा की है यह चार-पांच दिन लेगी अच्छा कॉंड सी ब्यात में है जी सर थर्ड ब्यात में है तीसरे ब्यात में है अच्छा जगू भाई यह क्रोस में है ना क्रोस में है ठीक है दूद का क्या नुमान है जी अटरा किलो दूद तो खुला निकाल दी निकाल देगे है नो लिटर टाइम का ठीक है तो जगू बाई डिमांड क्या करें इसकी इसका माहिने थी 65 ठीक है तो जगु भाई यह च्यार गाई थी अपने पास है जारों गाई की डिटेल आपने बता दिये किसी भाई ने अगर खरीदनी होगी या इसी क्वाल्टी की खरीदनी होगी या यह गाई खरीदनी होगी तो आप से संपर्क कर लेंगें तो जो वह पह करके डिटेल पूछ सकते हैं सर ठीक है तो जगुबाई अपना जो डेरी फार में उसकी लोकेशन एक बार और बता दो फोर नमबर बता दो अपना फोर नमबर जी ट्रेपल नाइन टू-3-5-3-1-0 सर और डेरी फारम की लोकेशन प्रॉपर मंडीडव वाली हर्याना में हर्य करना चाहिए क्योंकि हमने पढ़नी होती है अगर कोई सब अच्छा करे जाएंगे तो बुरा कोण बोलेगा तो कम होती है और दूद का टेंकर मानके चलो यह तो 35 लिटर आपने बोल दिया दूद ज्यादा निकालेगी तो ज्यादा निकालेगी सर ऐसा है कि 35 लिटर बोला है ना सर तो मानके चलो कि 40 लिटर तो देगी सर कम से कम और यह बात है 35 लिकाला है चाली निकालेगी ना तभी मजे की बात है तो जगुबाई काफी अच्छी जानकारी थी गाए आज टॉप की दिखाई है आपने टॉप की सर ऐसे जैसे मौसम बदलता और हम फोकस करें खैंदी लो बजट पर अगली वीडियो ॔र दोस्तों च्यार गायों की डिटेल वाईने बता दी है और मंडी कि में श्याम का टाइम है अभी सभी किसान भाई यहां से जा चुके हैं कुछ से गाये खड़ी हैं तो जगो भाई से आप गाये खरीद नहीं हो तो आप इनसे संपर कर सकते हैं नंबर स्क्रीन पर डाल दिया है तो कुछ भाई बोलते हैं कि जो मोल बाउ है वो साथ में नहीं बताते तो जिस भाई ने खरीदनी होगी ना वो उनसे कॉंटक्ट करके पता कर लें इसमें कोई जिजगवारी बात नहीं है भाई आपका फोन जरूर उठाएंगे तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जय बारत